हेलो बच्चों, तो JEE mains 2024 की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आप जो ये क्वेश्चंस देख रहे हैं ये JEE mains 2024 में पूछा हुआ क्वेश्चंस है। ये क्या क्वेश्चंस पूछ रहा है? Which of the following is correct order for the first ionization enthalpy. First ionization enthalpy के लिए करेक्ट ऑर्डर क्या है? तो आप अगर इस एलिमेंट्स को ध्यान से देखो तो ये जो एलिमेंट्स हैं वो किस पीरियड के हैं, तो ये आपको दिखने पे दिख रहा है, तो ये सारे के सारे सेकेंड पीरियड एलिमेंट है। यानी कि अगर सेकेंड पीरियड एलिमेंट है तो कौन से कौन से हैं, तो ये है हमारे पास बेरिलियम। सेकेंड पीरियड एलिमेंट हमारे पास क्या होता है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और नियान। तो हमारे पास ये एलिमेंट हैं जो कि फर्स्ट ऑर्डर के हैं। और हमें पता है कि अगर हम लोग अलोंग the period जाते हैं लेफ्ट टू राइट में तो ionisation energy बढ़ती है। क्या होती है? ionisation energy बढ़ती है। तो हमारा जो ऑर्डर होना चाहिए था क्या होना चाहिए था? लिथियम, ठीक है, उससे ज़्यादा बेरिलियम, फिर बोरान, फिर कार्बन, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, फिर फ्लोरीन और फिर नियान। ये हमारा ऑर्डर होना चाहिए था करेक्ट, कि जो हम हम लोग जानते हैं कि जो जनरल ऑर्डर होता है लेफ्ट टू राइट जाने पे ionisation energy क्या होती है, बढ़ती है, उसके हिसाब से ये होना चाहिए। लेकिन क्या होता है, यहाँ पे दो एक्सेप्शन मिलते हैं, एक तो बेरिलियम और बोरान में मिलता है और दूसरा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में मिलता है। बेरिलियम और बोरान में क्या होता है, तो बेरिलियम और बोरान का अगर हम बेरिलियम का लिखें तो क्या होता है टू एस टू, और बोरान का क्या होता है two S two two P one, ठीक है। नाइट्रोजन का लिखेंगे तो two S two two P three और two S two two P four, ये होता है इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अब क्या होता है कि बेरिलियम और बोरान में अब हम ध्यान से देखें तो बेरिलियम और बोरान में क्या होता है, ये जो टू एस है और ये टू पी वन है, ठीक है, टू एस है और टू पी वन है, तो ये जो टू एस है इसका जो पेनिट्रेशन पावर होता है वो ज़्यादा होता है। पेनिट्रेशन पावर का मतलब ये न्यूक्लियस हो गया, ये हमारा एस आर्बिटल हो गया, ये हमारा पी आर्बिटल हो गया। तो ये जो न्यूक्लियस से बंधे होने की बात होती है ना, इसका ज़्यादा होता है, न्यूक्लियस से ज़्यादा ये बंधा होता है, क्लोज होता है, और पी वाला थोड़ा सा दूर होता है, यहाँ पे उतना ज़्यादा न्यूक्लियस से बंधा नहीं होता, जिसकी वजह से इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना टफ हो जाता है। ionisation energy का मतलब ये होता है कि एक इलेक्ट्रॉन निकालना, हमें ऑर्बिट से एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, तो एक इलेक्ट्रॉन निकालने में जितनी एनर्जी देनी पड़ेगी वही होता है हमारा ionisation energy. तो ये जो टू एस है वो न्यूक्लियस से बंधा होता है, जिसमें हमें इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी टू एस से।
और टू पी वाला मैंने थोड़ा सा दूर है तो इसको एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें कम एनर्जी देनी पड़ती है, जिसकी वजह से जो हमारा ऑर्डर होता है वो लिथियम, फिर बोरान हो जाता है, फिर बेरिलियम आ जाता है, ठीक है। उसके बाद ये चलता है कार्बन, फिर यहाँ पे सेम काम यहाँ पे भी होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो नाइट्रोजन की जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है वो हाफ फील्ड कैटेगरी में आ रही है। ये हो गया टू एस और ये हो गया टू पी, एक दो तीन, ठीक है। तो ये हाफ फील्ड जो होता है वो ज़्यादा स्टेबल एनर्जी होती है। हाफ फील्ड जो होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं एज कंपेयर टू उससे जो कंप्लीटली हाफ फील्ड नहीं होते उनसे। अब जैसे ऑक्सीजन का आप देखो तो ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा, तो ऑक्सीजन का ये हो गया टू एस और ये हो गया टू पी, तो ये वन, ये टू, एक दो तीन और चार। तो ये जो टू पी है, अब इसमें से एक इलेक्ट्रॉन इजीली निकाल के क्या कर सकता है, ये हाफ फील्ड में जा सकता था, तो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन निकाल के हाफ फील्ड में जाना चाहेगा तेजी से, तो इन दोनों में जो है इसकी जो ionisation energy होती है कम हो जाएगी, क्योंकि ये अपने आप में अपने तरफ से इलेक्ट्रॉन निकालना चाहता है हाफ फील्ड होने के लिए, तो इसकी ionisation energy कम हो जाती है और नाइट्रोजन की ज़्यादा हो जाती है, फिर फ्लोरीन की आती है, फिर नियॉन की आ जाती है। तो एक्चुअल में ये हमारा करेक्ट ऑर्डर हो जाता है एलांग द पीरियड. इसी तरह से अगर हमारे थर्ड पीरियड की बात करेंगे तो थर्ड पीरियड में भी यही ऑर्डर आ जाएगा, यानी कि थर्ड थर्टीन ग्रुप का जो होगा वो सेकेंड ग्रुप वाले से सेकेंड ग्रुप वाले से कम होगा ionisation energy, ठीक है। तो ये ऑर्डर हो जाएगा। जैसे अगर मैं बात करूं तो लिथियम के नीचे कौन सा आता है, सोडियम, बेरिलियम के नीचे कौन सा आता है, एल्यूमिनियम, और बोरान के नीचे एल्यूमिनियम, बेरिलियम के आसन नीचे क्या आता है, बेटा मांगे magnesium, sodium magnesium aluminium silicon phosphorus sulphur chlorine argon. तो ये आ जाएगा थर्ड का, थर्ड पीरियड का रीजन यही, यहाँ पे एक्सचेंज होने की वजह से, और यहाँ पे भी क्या आएगा एक्सचेंज होने की वजह से, सॉरी यहाँ पे, तो ये हो जाता है करेक्ट ऑर्डर। तो इसी वजह से ये जो हमारा करेक्ट ऑर्डर होगा क्या होगा, बेरिलियम सॉरी बोरान, फिर बेरिलियम, बोरान प्लस बेरिलियम, उसके बाद ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन। तो ये हमारा जो है सेकेंड ऑप्शन वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। होप सो आपको ये वीडियो समझ में आया होगा कैसे करना है। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबा लीजिए और हमारे वीडियो को देखिए। हम 2024 के PYQ को सारे क्वेश्चंस अपलोड कर रहे हैं धीरे धीरे, आप उनको वॉच करिए। कोई डाउट होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, या फिर कोई अगर पर्टिकुलर क्वेश्चंस का सोल्यूशन चाहते हैं तो भी आप उसके लिए कमेंट करिए। ठीक है, धन्यवाद।